रूस यूक्रेन युद्ध जैसे जैसे लंबा खिश्टा जा रहा है वैसे वैसे इसमें परमाडू हमले का भीयप खत्रा मंड़ाने लगा है पुतिन परमाडू जंग के मुहाने पर कहडए रूस यूक्रेन युद्ध के दोरान नाटो देशों और क्रेमलीन के बीच तनाव अपने चरम पर है नेटो लगातार छेतावनी दे रहा है कि मॉस्को के साथ सीधा संगर्श एक वास्तविक खत्रा है रूस की तयारी देखकर पश्यमी देश चौकन्ने हो गये हैं जिसके बाद नाटो देशों ने नेगरानी बढ़ा दिये तरसल रूस के पास किसी भी बाकी देश के मुकाबले में जादा परमाडू हत्यार है ये बयान तब सामने आया है जब पोतिन और रूसी अधिकारी कीव और उसके पश्यमी भागिदारों के खिलाफ परमाडू हमले की धमकी दे रहे हैं एक बार फिर रूस के विदेश मंत्री डॉक्टर सर्जेई लावरोव ने चेतावदी दी कि मॉसको के परमाडू हत्यार पूरी तरस युद्ध के लिए तयार है रूस की नियुजिजेंसी टास के मुताबिक लावरोव ने कहा कि कोई भी परमाडू युद्ध नहीं चाहता मगर रूस के परमाडू हत्यार पूरी तरस युद्ध के लिए तयार है हम रेड लाइन के बारे में बात करते हैं उम्मीद करते हैं कि हमारे आकलन, बयानों को भुद्धिमान, निर्णे लेने वाले लोग सुनेंगे ये कहना गंबीर नहीं है कि अगर कल आप वह नहीं करेंगे जो मैं आपसे मांगता हूँ तो हम रेड बटन दबा देंगे मुझे विश्वास है कि ऐसी स्थितियों में निर्णे लेने वालों को पता होता है कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं कोई भी परमाडू युद्ध नहीं चाहता है रूस के पास ऐसे हत्यार है जिसका यूक्रेन पर गंभीर प्रभाव पड़ेगा खास बात है कि रूसी विदेश मंतरी का बयान डियूमा के स्पीकर वॉलोडीन से अलग है वॉलोडीन ने कहा था कि अगर पश्चिमी देश युक्रेन को लंबी दूरी वाली मिसाइल की सप्लाई करते रहते हैं उनसे रूस की जमीन पर हमला होता है तो फिर हमें परमाडू हत्यार की तरफ रुक करना होगा ऐसी कारवाईयों से परमाडू हत्यारों का वैश्विक यो दिछिड सकता है इसलिए पश्चिम की सोच समझ कर और रेड लाइन का ख्याल रख कर कोई फैस लाने ना चाहिए बता दे कि रूसी विदेश मंत्री की हालिया टिपड़ी पुतिन के एक और सहयोगी यानि पूर्वरूसी राश्चिपती दिमित्री मेद्वेदेव की जेतावनी के बाद आई है जिसमें उन्होंने कहा था कि पश्चिमी देशों की दखल अंदाजी से रूस का धहरे खत्म हो रहा है परमाडू संगर्ष किसी के हिद में नहीं है, रूस के अंदर तक सटीक हमले करने के मामले में पश्मी देशों की दखलंदाजी के जवाब में अपनी परमाडू शमताओं का इस्तमाल करने में सयम बढ़ता है सबसे बड़े धैर की भी अपनी सीमाएं होती है वही अमेरिकी विदेश विभाग ने मेदवेदेव के हालिया बयानों की गंभीरता को खालिच किया उन्होंने कहा कि हम जानते हैं कि मेदवेदेव को गंभीरता से नहीं लेना चाहिए ये क्रेमिलीन की सामान ने बखवास है बता दे कि अमेरिका और अन्य पश्चमी देश युक्रेन को रूस के खिलाफ खुद की रक्षा करने के लिए सैने सहायता पर्दान कर रहे है इस साल की शुरुआत में अमेरिका ने युक्रेन को लंबी दूरी की एटकेंप्स मिसाइल को सप्लाई की थी इस दोरान युक्रेन ने अमेरिका और ब्रिटेल पर दबाव डाला कि वे अमेरिकी अटकेंप्स और ब्रिटिश स्टार्म शेडो मिसाइलों पर प्रतिबंद हटा दें जिससे इनका इस्तमाल रूस के भीतर तक में किया जा सकेगा कर दोरान देडि़की अटके भीतर देड़ियू और भीतर दोरान पर देड़ियू